हाँ जी, नमस्कार। राधे राधे, हर महादेव, मैं आपका Acharya Dev. आज इस वीडियो में बात करेंगे तुला राशि के जातकों के लिए। मार्च में 12 से 15 मार्च के बीच में चार ग्रहों की जो गोचरी स्थिति है, साथ में सूर्य नारायण का नक्षत्र परिवर्तन, शनि नारायण का नक्षत्र, शनिदेव का नक्षत्र परिवर्तन और गुरु का अस्त हो जाना, तो ये सात चीज़ें इमीडिएटली घटित हो रही हैं पंद्रह दिन में। ये क्या प्रभाव देगी आपके जीवन में? तो चित्रा, स्वाति, विशाखा, गुरु की व्यापना शक्ति लेके चल रहे हैं आप। स्वाति नक्षत्र आपके राशि में चल रहा है, जो कि एक कोयले को लेता है और उस पर इतना प्रेशर बनाता है कि उसको डायमंड बना देता है। तो कोयले को डायमंड बनाने की शक्ति आपके अंदर है। आपके अंदर मंगल की एनर्जी है, चित्रा नक्षत्र की एनर्जी है और गुरु की वो शक्ति है जो आपको व्यापक बना सकती है। तो ऐसे तुला लग्न, तुला राशि के जातकों के लिए, देखिए ये वीडियो हमारा दोनों के लिए है। लोग जो अक्सर चल पूछते हैं कि राशि देखें, लगन देखें, लगन पे ज़्यादा प्रभाव पड़ेगा, राशि पे कम प्रभाव पड़ेगा। राशि छोटा पार्ट है, लग्न बहुत बड़ा पार्ट है। लगन आप ऐसे ही समझ लो कि पूरा कैबिनेट है और राशि एक कैबिनेट का एक मंत्रालय है। इस तरह आप उसको समझ सकते हैं। तो ज़्यादातर असर लगन पे पड़ेगा, लेकिन राशि पे भी व्यापक असर पड़ेगा। तो यदि आप तुला राशि में पैदा हुए हैं, तुला लग्न में पैदा हुए हैं, तो यह वीडियो आपके है। चर्चा आरंभ करें उससे पहले विनम्र अनुरोध है, अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। आप वीडियो देखेंगे, डेफिनेटली आपको वीडियो पसंद आएगा, तो मित्रों के जानकारी के लिए शेयर करिएगा। बातें ज्ञान की हैं, बातें डराने की नहीं हैं। देखिए, जान लेना मुक्ति को प्राप्त कर लेना है, जान लेना परेशानियों से मुक्ति का आधा मार्ग मिल जाता है, आधा प्रयास है आपका। इसलिए इन चीज़ों को जानिए कि जो परिवर्तन हो रहा है, कहाँ होगा, कब होगा, कैसे होगा, कितना फल देगा, उसके अनुसार आप आगे बढ़ सकते हैं। तुला राशि तुला लग्न, तुला राशि तुला लग्न में शुक्र महाराज 12 तारीख को प्रवेश किए हैं, सप्तम भाव में राहु के साथ रहेंगे। शुक्र का सप्तम में प्रवेश करना श्रेष्ठ फल देने वाला है, किंतु राहु के साथ होना असर अच्छा नहीं करता। आपका बच्चा बाहर जा रहा है, अच्छी बात है, स्कूल जा रहा है, बहुत अच्छी बात है, लेकिन गलत बच्चों के साथ दोस्ती कर लेगा तो हानिकारक होगा। तो शुक्र सप्तम में है, पूरी दुनिया के सामने आप हैं, पूरी दुनिया से आपका परिचय हो रहा है, लेकिन राहु के साथ होने से गलत लोगों का अट्रैक्शन हो जाएगा, गलत लोग साथ में जुड़ जाएंगे और जिसकी जैसे संगति उसका वैसा भविष्य। कुसंगत का ज्वर बहुत भयानक होता है, तो इसलिए संगत पे विशेष ध्यान दीजिए। राहु जो है शुक्र को अधिग्रहित कर रहा है, क्योंकि राहु यहाँ बलवान हो रहा है, तो शुक्र की एनर्जी को अपने आप में खींच के अपने आप को शुक्र घोषित कर देगा। राहु क्या है, जिसके साथ जैसे बैठता है ना, वो अपने आप को परिवर्तित कर लेता है। गुरु के साथ बैठता है, बोलता है मैं ही गुरु हूँ, इसलिए गुरु चांडाल योग बन जाता है। राहु के साथ, शुक्र के साथ बैठेगा, अपने आप को शुक्र में परिवर्तित कर देगा, बोलेगा मैं ही तो सब कुछ हूँ, करता धरता तो मैं ही हूँ।
तो इसलिए इस तरह आप संबंधों में बढ़ रहे हैं तो संबंधों में सावधानी पूर्वक बढ़ें, नहीं तो आपके साथ धोखा हो सकता है। मैरिज लाइफ में यहाँ थोड़ी सी प्रॉब्लम आ रही है क्योंकि राहु बैठे हुए, राहु शुक्र दोनों जो है किसी थर्ड आदमी की एंट्री की बात कर रहे हैं कि थर्ड आदमी बीच में उंगली करेगा, इसलिए संबंध आपके थोड़े से ऊपर नीचे हो सकते हैं। तो कृपया ध्यान रखें कि कोई तीसरा आदमी बीच में प्रवेश न करने पाए। तेरह मार्च को मंगल महाराज मिथुन राशि में गोचर करेंगे। अब मंगल महाराज का जो मिथुन राशि में गोचर है एक तरह से आपके लिए अच्छा है, क्योंकि अभी तक सप्तमे षष्ठम भाव में गोचर कर रहे थे तो जीवन साथी से कनेक्टिविटी बेहतर नहीं बन पा, पा रही थी। यहाँ से जीवन साथी स्पीड पकड़ेगा, लेकिन मृगशिरा नक्षत्र तक तो स्पीड पकड़ेगा, लेकिन जैसे वो आर्द्रा में चला जाएगा 27 को लेके 27 से लेके 21 अप्रैल तक, 27 मार्च से लेके 21 अप्रैल तक, तो यहाँ पे उसके स्वास्थ्य में गिरावट होगी। रोग प्रतिरोधक क्षमता और जीवन साथी की कमजोर होना शुरू हो गई है। तो आपको अपने जीवन साथी का विशेष ध्यान रखना चाहिए, क्योंकि वो बैकबोन है, लाइफ पार्टनर है, उसी से तो सब कुछ चल रहा है, उसी के भरोसे तो आप घर छोड़ के जा रहे हैं, तो उसका ध्यान रखना आपके लिए अत्यंत आवश्यक है और भविष्य के लिए श्रेष्ठ परिणाम देने वाला है। यहाँ पे मंगल की जो स्थिति है, चूँकि धन के कारक हैं और व्यापार के कारक हैं, तो व्यापार में प्रगति होगी, लेकिन राहु के नक्षत्र में जाने से अब आपको सावधान रहना है, किसी को पैसा ज़्यादा मत दीजिएगा वरना पैसा फंस जाएगा और पैसे वापस लाने के लिए आपके आंखों से अश्रु भी निकलेंगे, क्योंकि आर्द्रा रुला देने का नक्षत्र है, रुला देगा आपको, ध्यान दीजिएगा। पंद्रह मार्च को सूर्य नारायण मीन राशि में प्रवेश करेंगे। तो सूर्य नारायण का मीन राशि में प्रवेश करना, लाभ का स्वामी खष्टम भाव में। अब लाभ का स्वामी जब खष्टम भाव में चला जाएगा तो लाभ में आएगी कमी। आपको लाभ के लिए कोर्ट जाना पड़ सकता है, या कोर्ट में आपका कोई मुकदमा चल रहा है, वहाँ से आपको लाभ होता हुआ दिखाई दे रहा है। तो यहाँ पे थोड़ा सा ध्यान देने की जरूरत है। और बकाया सूर्य शत्रुओं को मार देगा, शत्रुहंता योग का भी निर्माण करेगा। सरकार से भी आपको लाभ देने की स्थिति सूर्य नारायण क्रिएट करेंगे। 16 मार्च को मीन में चले जाएंगे आपके बुधदेव। बुधदेव का मीन में जाना अच्छा परिणाम नहीं देगा। क्यों? क्योंकि बुधदेव आपके भाग्य के स्वामी हैं, लेकिन साथ में विदेश के भी स्वामी हैं। तो विदेश का स्वामी अपने से सप्तम सप्तम दृष्टि विदेश पे होगी। तो दूरस्थ देश में आप काम कर रहे हैं तो दूरस्थ देश में काम आपका सफल होगा, व्यापार में प्रगति मिलेगी। लेकिन जब तक ये आ, पूर्व भाद्रपद नक्षत्र में है अच्छा फल नहीं देंगे, उत्तर भाद्रपद में अच्छा देंगे, रेवती में सुंदर फल देंगे। तो यहाँ पे बुध महाराज की जो गोचरी स्थिति है निश्चित रूप से आपके लिए लाभकारी श्रेष्ठ फल देने वाली है। पंद्रह मार्च को शनि महाराज जैसे गोचर करेंगे राहु के नक्षत्र में, यदि आपके कुंडली में राहु शुभ स्थानों के स्वामी हुए, अपने ही नक्षत्र में हुए, तो शनि महाराज आपको अत्यंत श्रेष्ठ फल देंगे। सदैव याद रखिएगा, कोई व्यक्ति अगर आपके एरिया में आ रहा है, मान लीजिए आपका विधायक आ रहा है, आपका सांसद आ रहा है, आप से उसकी जान पहचान पहले की है, संबंध बहुत बेहतर है, तो आपसे मिलेगा, आपसे बात करेगा और हो सकता है आपके गांव के लिए कुछ गिफ्ट दे के जाएगा। लेकिन उससे आपके संबंध बेहतर नहीं है तो वो आएगा, मिलेगा, आप भी नमस्कार करिए, बैठिए, चाय पीजिए और चले आइए। इससे ज़्यादा कोई फ़ायदा होने वाला नहीं है। इसीलिए गोचरी स्थिति को देखने के पहले आप अपने बर्थ चार्ट को देखिए कि बर्थ चार्ट में उस ग्रह की क्या पोजीशन है, वो ग्रह कहाँ बैठा है, किस नक्षत्र में बैठा है, कौन से भाव के कारकत्व को लेकर चल रहा है, तब आपको पूर्णतया फल मिलेगा। गुरु महाराज भी अस्त होंगे एक अप्रैल को, तो गुरु का आपकी कुंडली में अस्त होना रोग प्रतिरोधक क्षमता को प्रभावित करेगा। तो ध्यातव्य रहे कि जो पांच ग्रहों का गोचरी स्थिति है ज़्यादातर आपके लिए ठीक है, सिर्फ जीवन साथी का ध्यान रखिएगा, सिर्फ नहीं बहुत चीज़ों का ध्यान रखना पड़ेगा। व्यापार में, नए व्यापार में आप बढ़ रहे हैं तो एक माह व्यापार के लिए रुकिए। यहाँ पे आपके साथ चीटिंग होने के पूरे योग बन रहे हैं। सामने वाला आपको जो है ना कांच के बदले में ही, हीरे के बदले में कांच बेचेगा और कांच इतना चमकदार होगा कि आपको लगेगा यार ये हीरा है, और आप खरीद लोगे, बाद में फंस जाओगे और रोना शुरू कर दोगे। तो भविष्य में ना रोना पड़े इसलिए वर्तमान में जागृत हो जाइए। अगर वर्तमान में आप जागृत रहे तो भविष्य में रोना नहीं पड़ेगा। चलिए, आपके लिए मंगलमय शुभकामना। जय जगदम्ब।